इंडिकेटर के पार नेक्स्ट टू चीज मारे पास आरी होते हैं वो है P-H इंडिकेटर पी एच ए इंडिकेटर दे अ इस्ट में लाग रांग दे दियाzięki हैं बेस में अलग रहा दिया लिकिन अगर फिएच इंडिकेटर million बात करें स्चोडवतर सब्सक्राइब भूपकर बाते हैं मिजिए ने HOW देज़ रहा हुता आ है कि मिज में औल्र ले देता है लाइट ब्लू कह देता हूं यह स्पोल कर रहा हूं और यहां पर डार्क ब्लू रे देगा डार्क मतलब हर pH पे मुक्तलिफ रंग दे रहा हूता है इस चीज का इसमाल करके आप सिर्फ यह पता लगा सकते हैं कोई चीज एसेड है जबके pH इंडिकेटर का इसमाल करके आप इस चीज का अंदाजर लगा सकते हैं कि उस चैय की pH कितनी है अगर आपको pH का पता चल गया तो समझ लेजिएगा अब यहीं पता सकते हैं कि चीज एसेड है अगर इसेड है तो कितना स्रोंग अगर बेस कितना स्रोंग बेस है ठीक है तो यहीं बात हम यहां पर लिखेंगे pH पि-एच इंडिकेटर pH इंडिकेटर is the solution of यह मरबाद solution of mixture of organic compound mixture of Organic Compound पहले नमबर भी हमारबास क्या है Mixture of Organic Compound है मुच्छिव Organic Compound का Mixture है Which Give जो देर होता है Which Give Different Colors मुक्तलिफ रंग At Different pH मुक्तलिफ पे मुक्तलिफ रंग देगा Different pH pH Indicator मुक्तलिफ Organic Compound का Mixture होगा जो मुक्तलिफ pH पे मुक्तलिफ रंग देगा आपको पता है कि मुक्तलिफ pH जो है वो चोना है तो यह चोना तरह का रंग दे रहा होता है और से आप किसी भी Compound की pH का अंदाज़ लगा सकते हो ठीक है तो इसमें क्या होता है हमारे पास इसका तरिकागार जो है प्रोसिजर क्या होता है आपने सिर्फ definition याद करनी है exam में पुछी जाएगी सिर्फ definition पुछी जाती है आपके पास एक इस तरह की strip होती है प्रफ फिस होती है और यह होता है यह basically pH indicator ठीक है आपने साथ से पर लेना जी solution जी solution की आपने pH मालूम करनी है यह मैं वो solution लेना है आपने इस strip को उठाया के solution के अंदर बोख देना है सभी मैंने इस strip को उठाया के solution के अंदर यहाँ पर dip कर दिया कुछ पांस साथ सेकंड के लिए करना है सही है इसमें कलर चेंजिंग आ रहे हैं अगर यहीं बहार निकालोगे तो थोड़ से कलर चेंज आ चुका होगा जितना हिसा निचे डिप किया होगा मैं स्पॉज करता हूं वहां पे कलर में यह वाले तब्दिली आ गई अब यहां पर कलर चेंज हो गया है कलर चेंज हो गया है अब जहां से आप यह वाली स्ट्रिप को उतारते हो उसके उपर ने एक इस तरह चोदा रंग बने होते हैं मैं स्पॉस्ट कर रहा है तीसरा हमारे पास ब्लैक है मैं सपॉस्ट कर रहा हूं है च्वथ्य हमारे पास ग्रीन है सब्सक्राइब्र बाइद से वाइड कर वाइठ को यहां तरह कर तो रहा है आपने क्या क्या कर देखा है टेक्षकिस क्लमसे अपने क्या है यह सोलीशन आपने प्रोवाइड किया है, इसकी पि-एच टू है, इसकी पि-एच कितनी है? यह मैंना बैसिकली प्रोसीजियर है, जिस प्रोसीजियर को आप यूज करके पि-एच को मालूम कर रहे होते हो, ठीक है? कि आपने साथ से बहले पि-एच इंडिकेटर की एक स्ट्रिप लेनी है, उसक अगर अज़र करते हैं पि-एच दो आई है, तो आपने पर रखा है, अगर किसी पि-एच साथ से कम है, तो वो चीज इसर होगी, उगर साथ से ज्यादा है, तो वो चीज बेस होगी, ठीक है? तो अगर आप इसकी थोड़ी बहुत वर्टिंग रिखा जाते हैं, तो लिखन प्रोसिजर क्या जी, टेक, स्ट्रिप आफ, पी एच, इंडिकेटर, याद रखी कि पी एच इंडिकेटर भी दो थरह की फोर्म में होता है, एक तो पेपर की फोर्म में होता है, और ये को अच्छा है, सलुशन की फोर्म है, आप सुलूशन भी समाल कर सकते हो मिसलिन आप सुलूशन लो लिकोर टाइब होता है इस सुलूशन करना आप दो दिन डॉप डालने या पर कलर चेंज आएगा आप कलर चेंज को नोट करोगे इसके साथ कंपैरिजन करोगे जो आपको सुलूशन होता है उसका आप यूज कर सकते हो आपने साथ मेंने का गना है टेक स्ट्रिप पी एच इंडिकेटर इसके बड़ सेकंड स्ट्रिप क्या जी डिप देस्ट्रिप इन दा गिवन सुलूशन आपने दियेगे सुलूशन के अंदर स्ट्रिप को डिप का देना है वूज जिसकी वूज कंसेंट्रेशन टू बी डिटर्माइन टू बी डिटर्माइन जिसकी कंसेंट्रेशन हमने मारूम करनी है ठीक है चेंज इन कलर change in color of pH indicator occur pH indicator में रग में तब दिली आगी and match the color match the color with standard standard color scheme तो आप को standard color scheme दी होगी ना उसके से आप में color match करना है scheme and determine the pH और वहाँ से आप determine the pH वहाँ जाप pH का मालूं करतो ठीक है अब इसे भी थोड़ आड़ाइस लेवल का अगर आजाओ तो हमारे पास एक होता है जी pH meter क्या होता है हमारे पास है pH meter अगर बोड के point of view से देखा जाए तो यही दो जाड़ा important है ठीक है लिकि pH meter अगर लैब के हमाले से देखा जाए तो यह लैब के जहाँ से जादा important है अब pH meter नाम से जार हो रहा है कि एक ऐसा instrument है याद रखिएगा यह एक ऐसा instrument है जिसको इस्तेमाल किया जाता है किसी भी solution की pH को मालूम करने के लिए किसी भी solution की pH को मालूम करने के लिए the instrument the instrument which is used जिसको इस्तेमाल किया जाता है to determine मालूम करने के लिए to determine the pH of a solution किसी भी solution की pH को मालूम करने के लिए पेस्तेमाल किया जाते है इसको हम नाम दे जाते है इस कार्ड इस कार्ड pH meter अगर पीएच मेटा अगर गोर करके देखो गए तो कुछ इस तरह को होता है तो तरह के बिसिकल pH meter होता है एक तो वही जिसमें सुई भार लगी होती है एक होता है डिजीटल जिसमें खुद वैल्यूज आरहे होती है जिसे गड़ी भी रहे ना एक स्वीय माली गड़ी होती है और एक हमारे पास डिजीटल होते है इन दोनमें अगर कमपेरिशन के रहे तो ज्यादा अच्छा वो डिजीटल वाला है सही है जाकर आपके लेवल त इसमें थोड़ से जाओ गए तो यहां पर दो अलेक्टोड होते हैं आपने उन तारह को उठा आगे कहां पी डाल देना है सुलूशन के अंदर सिंपल काम होता है इसको उठा आगे आपने कहां पर डाल देना होता है सुलूशन के अंदर और यह खुदबा खुदी पी एच को मालुम करके दे देगा यहां पर खुदबा खुदी सुई आगे कितर जाएगे अगर यहां तक जाती है तो आपको यह जो डिजिटल है वो से भी ज़ए रवांस है सभी उसमें आपने क्या करना जी सेम इस तरह की वो स्क्रिप्स होती है किसे अब उसको जाए कि सुविशन के जिप करना है जैसे जिप करो गए तो यहां पे वैल्य आएगी वैल्य को नोट करना अब के प्लिया चालेगी इस तरी हुआ है डार्क लुए बागवा जो स्ट्रिप का कलर चाहिए जाता है ना वह दो सुलुशन के जैनि थ्री और फॉर के दिर्म्यान में आ रहा होता है अब आप अन्दावर लगा लेते हैं को इसका टू लगा लेते चलो ठीक त्री लगा लेते हैं वह पर एकुरेट वैल् पर दिजिए कि श्रिप लो उसको सुशन के डिप कर और फुष करना पर दा बागव जाए करो पिर जाएगा पता जाल दीजी पी एच क्या है लेकर सिंपल वह दो लाक डोड रोते हैं तो लेगे यह यह पन के तरा आप उठा जालना है पेच पता जाल जाती है सहीए तो इ लिखने लगे हैं पहले नमर में जो पी एच मिटर है यह मोर अकुरेट होगा यह पिएच मेटर है इस मोर अकुरेट होता है यह को हता हमारे पास है ज्यादा अकुरेट है मतलब यह आपको इस तरह की रेटिंग दे सकता है टू पॉइंट सिक्स फाइफ यह यहाँ आप कभी ने सकते हैं यहाँ जो भी वैल्यू आएगी आपकी वोल नमबर होगी है टू आएगी थ्री आएगी फोर आएगी फाइफ आएगी सही है तो यह जाले एकुरेट है और इसमें हमारा टाइम बचता है इसे पुरा प्रोसीजर करना परता है अगर आपको दास बार स्रीशन हो तो आपको कफसे टाइम लग जाएगा लेकिन यहां पर करना है आपने से 10 बार स्रीशन लाइन में रख नहे और यह थो भीब実es ऐसंतर प्यआच करते जाना है सही है त लेस्ट टाइम, यह हमारा कम वक्त खर्च करता है, ठीक है? तो यह था यह मारे पास तीन तरह की चीज़े हैं, जिससे आप पी-एच को मालूम कर सकते हो, सही है, तो पी-एच को मालूम करने के लिए बिसिकल दो इतरह की हैं, एक पी-एच इंडिकेटर है, एक पी-एच नही मालुम कर सकते हैं इससे आप सिर्फ इतना बता कर सकते हैं कि कोई चीज एसर्ड है या फिर बेस है या देखिए जो सिंपल इंडिकेटर है ये सिर्फ आपको एसर्ड ये बेस में पहचान बताएगा ठीक है ये किसमें एसर्ड और बेस में पहचान बता रहा होता है वो कोई इंफोर्मेशन प्रोवाइड ने करेगा आपको जबकि पीएच इंडिकेटर हमें पीएच तक बताता है अगर आपको पीएच पर चल जाती है तो आप उसे यह नगर गा सकते हो क्या है वो चीज इस सेड ये बेस है वो चीज स्टोंग इस सेड है ये स्टोंग बेस है यहां ता का अंदार गा जा सकता है लेकिन अगर बात कि जाए पीएच मीटर की तो यह इस से भी ज़़़े कुरेट है क्यों कि इसमें वैल्यूस पॉइंट में भी आ सकती है 2.5 2.3.58. 8.5, 11.35, इस तरह की वैलियूस भी आ सकती हैं, लिकिन ये वैलियूस आप इससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, पी-एच इंडिकेटर से, ठीक है, तो एक्जैमिनेशन पॉइंट भी से फिर मैं बता रहा हूं, दो इंपोर्टन है, एक सिंपल इंडिकेटर, काफी दफा प ठीक है, और जो पी-एच इंडिकेटर है, उसका तो आप कम जगम डेफिनेशन तो लाजमी करोगे, ये निचे वहला प्रोसीजर आपने करना है, कर लो नहीं करना, वो आपके अपनी मर्जी है, सही है, इसकी प्रॉपर कोई एक्जैम्पल नहीं है, क्योंकि मैंने उपर ए एक मैं आपको सिंपल सिग्जैम्पल दे जेता हूं, इंडिकेटर की, रेड़ कैपी जोटी है, सही है, उसका जो जूस निकालके, अब उसको भी एज़े इंडिकेटर इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, इसी तरह हल्दी है, हल्दी को भी आप एज़े इंडिकेटर इस्तेमाल कर सकते हो जिसरे एक एक्सपेरिमेंट करना हो ना लिम्मा का राश निकालकर नो उसमें हल्दी डालिए गए रांग रेढ़ होजाएगा दो बार पिर उसमें कोई पेस यह डालो ना फिर दो बार रहाए जाएगा ठीक है जो हल्दी है यह भी मारे पास ऐज अ के तोड़ पर जो नेच्छरिवल इडिकेटर उसके तॉरु हुसके तोड़ पर काम कर सकती है यह मुझतिलि अब उसका जोस निक आ रह जो कि आप इसको ईजा इनडिकेटर इस्माल पर सकते हो एक ए सर चिक्या है तो यह मarna राम्रों आगे है जो इंडिकेटर की हैं, तो यही हमारे पास आज करेक्चा, अलाह आफिस,